हेलो एवरीवन आयो प्यार वैल तो आज की इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे यूटेट एक्जाम के साइंस सब्जेक्ट के सेलेबर्स के बारे में कि साइंस सब्जेक्ट से वे कौन-कौन से इंपोर्टन टोपिक्स है जिनसे यूटेट सेकिंड में कुश्चन पूछे जा है तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं साइंस के बेसिक सेलेबर्स के बारे में तो यहां पर तीन सब्जेक्ट से आप से कोश्चन पूछे जाते हैं जिसमें फिजिक्स केमेस्ट्री और बाइलोजी यह तीनों इंक्लूड होते हैं तो फिजिक्स से कौन-कौन से इंप अब इसके बाद आपका chemistry तो chemistry से आप करेगा matter, solid, liquid and gas उसके बाद आपका atoms and molecules उसके बाद आपका acid, base and salt उसके बाद chemical reactions, metal and non-metals, carbon and its compound and उसके बाद आपका elements तो यह हो था आपका chemistry का syllabus अब बात करते हैं biology के syllabus के बारे में तो biology से आप करेगा the fundamental unit of life उसके बाद है tissues उसके बाद है diversity city of living organism उसके बाद है आपका life process, control and coordination उसके बाद है plant उसके बाद है internal parts of our body और last topic आपका heritage and evolution तो यह था आपका science का basic syllabus अब बात करते हैं कि क्या आपके जो syllabus का क्या standards रहेगा तो सबसे पहले आपके देखें note 1 लिखा हुए syllabus will be of 10th standards तो जो आपका syllabus है वो आपका रहेगा 10th standard question level will be moderate to hard लेकिन जो आपका question का level होगा वो आपका moderate to hard रहेगा यानिके syllabus तो आपका 10th standards ही रहेगा लेकिन जो level होगा question का वो आपका बढ़ जाएगा वो आपका moderate to hard हो जाएगा तो अब बात करते है science की pedagogy के बारे में तो science की pedagogy से जो important topic से भी रहेंगे आपके nature and structure of science, understanding the science, science and technology, उसके बाद आपका natural science, उसके बाद evolution and innovation, उसके बाद methods of science teaching, text materials, problems of teaching, remedial teaching, तो इसी चुड़ों में science के syllabus के बारे में जान करें जो आपका you test second exam के regarding काफी important है, तो आज की उड़ों बस इतना ही, तब तक के लिए उश्वल बेस्ट, थैंक्यू.